हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो यूपी स्कॉलरशिप से संबंधित एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है। आप सभी लोग बहुत बार ये पूछ भी रहे हैं कि सर हमारा फॉर्म जो है वेरीफाई है, रिकमेंडेड है, उसके बावजूद भी हमारी स्कॉलरशिप नहीं आ रही है और पिछले एक डेढ़ महीने से हमारा जो है वेरीफाई रिकमेंडेड दिखा रहा है। फिलहाल इस बारे में हमने बहुत सारी वीडियोज बना रखी है, ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं, हम आज फिर आपको बताएंगे। और कुछ छात्रों की स्कॉलरशिप जो है आई है उनके बारे में भी हम लोग दिखाने वाले हैं आपको कि किन छात्रों की स्कॉलरशिप आई है। तो वीडियो को स्टार्ट करूं उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चाहते हैं कि आपको रियल और ऑथेंटिक अपडेट घर बैठे आराम से मिले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को सारी इंफॉर्मेशन सही से मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि हमने आपको पहले ही कहा था कि यूपी स्कॉलरशिप जो है सबसे पहले प्री मैट्रिक की आएगी। प्री मैट्रिक यानी कि नौवीं, दसवीं, सतवीं, आठवीं, इन लोगों की जो स्कॉलरशिप है सबसे पहले आती है। ग्यारह बारह के ऊपर के बच्चों की स्कॉलरशिप सबसे लेट में आती है और सबसे लेट में स्कॉलरशिप आती है जिनकी ज्यादा अमाउंट आने वाली आने वाली होती है। ज्यादा अमाउंट से मतलब जैसे बीएड के छात्र हो गए उनकी तीस से बत्तीस हजार स्कॉलरशिप आती है, डीएलएड हो गए चालीस से बयालीस हजार स्कॉलरशिप आती है। ऐसे उन छात्रों की जैसे पॉलिटेक्निक हो गए, आईटीआई हो गए और कोई मेडिकल कोर्स वाले हो गए, जिनकी स्कॉलरशिप ज्यादा आने वाली होती है, इनकी थोड़ी लेट आती है। इसमें सबसे बड़ा रीजन ये होता है क्योंकि इन लोगों में बहुत सारे करेक्शन होते हैं, क्योंकि इन लोगों की जो एडमिशन होते हैं वो काउंसलिंग के थ्रू होते हैं, तो काउंसलिंग के डाटा और भी बहुत सारी चीजों को लेकर के इन चीजों को वेरीफाई करने में थोड़ा सा समय लग जाता है, तो इन लोगों का थोड़ा सा लेट ही आता है, हर बार लेट ही आता है। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर बता दूं, यहाँ पर एक छात्र हैं, इन्होंने जो है instagram पर जो है मुझे मैसेज भेजा है। बहुत सारे छात्र ऐसे कहते हैं सर आप इंस्टा पर रिप्लाई नहीं करते हो। भाई मेरे बहुत सारे मैसेज वहां पे आते हैं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूं कि मैं लोगों को रिप्लाई करूं। जैसे ये भाई साहब हैं, इन्होंने हमसे बहुत पहले ही यहाँ पर भेजा था, आप देख सकते हैं इन्होंने स्टेटस, और इन्होंने हमसे स्टेटस भेजा था और यहाँ पर इनका सब कुछ वेरीफाई रिकमेंडेड दिखा रहा था और इन्होंने कहा था सर मेरा स्टेटस वेरीफाइड हो गया, मैंने गुड लिखा है। और इन्होंने कल आ, कल नहीं आज ही इन्होंने ये बताया है साढ़े आठ बजे, सॉरी कल शाम को इन्होंने साढ़े आठ बजे मुझे एक मैसेज किया था, क्योंकि पीएम लिखा हुआ तो कल शाम का ये है। और इन्होंने ये बताया है, एक अपना स्क्रीनशॉट भी भेजा जो इनमें आया है मैसेज उनतीस सौ पंचानवे रुपए का और थ्रू पीएफएमएस। जब कोई पैसा आपका स्कॉलरशिप आता है, सरकारी विभाग से कोई पैसा आता है, तो वहां पर पीएफएमएस जरूर लिखा होता है। अगर पीएफएमएस नहीं लिखा तो इसका मतलब वो फिर सरकारी विभाग से नहीं आया है। और इनका जो है उनतीस सौ पंचानवे रुपया है और इन्होंने कहा है सर मेरा आज उनतीस सौ पंचानवे रुपए स्कॉलरशिप आ गया है, ठीक है। तो ऐसे छात्र तो फिलहाल इनका देख लो अमाउंट थोड़ा सा छोटा है, उनतीस सौ पंचानवे है। आपको हम बता दें जिनका भी बीएड है, डीएलएड है, कोई और भी पोस्ट मैट्रिक के हैं आप, तो आप लोगों को अभी थोड़ा पेशेंस रखना होगा। अगर आप अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड भी है, जैसे कि इस भैया का है, देखो यहाँ पर यहाँ पर जैसे इनका वेरीफाइड रिकमेंडेड दिखा रहा है, अगर आपका भी ऐसे ही प्रॉपर स्कॉलरशिप स्टेटस दिखा रहा है तो आपका स्कॉलरशिप आ जाएगा, ठीक है। सत्रह फरवरी के बाद से बढ़िया से स्कॉलरशिप आना शुरू होगा, क्योंकि सत्रह फरवरी से आपका स्टेटस चेंज भी होना शुरू होगा। तो जिनका भी स्टेटस इस प्रकार से हो जाएगा उन लोगों को स्कॉलरशिप मिलना शुरू हो जाएगा। मार्च के महीने में स्कॉलरशिप जबरदस्त तरीके से भेजी जाएगी, यानी एक एक दो दो दिन में दो दो ढाई ढाई लाख लोगों को स्कॉलरशिप दी जाएगी। अभी जो स्कॉलरशिप दी जा रही है वो बस वैसे ही जो बच्चे हैं नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं की जिनकी अमाउंट कम है उनको स्कॉलरशिप मिल रही है, थोड़ी थोड़ी करके मिल रही है। बाकी आप लोगों की जब स्कॉलरशिप आएगी, बीएड, डीएलएड जो भी बड़े वाले कोर्स हैं उनको स्कॉलरशिप एकदम से धड़क्के से मिलेगी। यानी ऐसा लगेगा कि आप जिस भी कॉलेज में पढ़ रहे हैं आपके कॉलेज के लगभग 40 परसेंट लोगों की स्कॉलरशिप एक दिन आ जाएगी, 40 परसेंट लोगों की एक दिन आ जाएगी। सभी की तो स्कॉलरशिप वैसे भी नहीं आती है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि फंड वंड का दिक्कत होता है फिलहाल। लेकिन अगर आपका सब कुछ वेरीफाई होगा, रिकमेंडेड होगा, तो आपकी स्कॉलरशिप निश्चित ही आएगी। तो फिलहाल आपको हम बता दें कि आप लोग अपना स्कॉलरशिप स्टेटस कैसे देख सकते हैं। आप लोग अपना स्कॉलरशिप स्टेटस देखते जाएं, क्योंकि जिनका भी पेंडिंग है उनका जो है वेरीफाई भी किया जा रहा है। तो स्कॉलरशिप स्टेटस देखना हम बता देते हैं, आप इसको ध्यान से देख लीजिए। आपको यूपी स्कॉलरशिप का स्टेटस देखना है तो आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे आना है और यहाँ पर टाइप करना है sarkari job find. यहाँ पर बता दूं, यहाँ पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। sarkari job find आप लोग जो है यहाँ पर जानते होंगे। यहाँ पर आपको ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग ऊपर की तरफ क्लिक करेंगे आपका कुछ इंटरफेस इस प्रकार का ओपन हो जाएगा। यहां पर आपको सबसे पहले नीचे चले आना है और यहां पर चेक यूपी स्कॉलरशिप स्टेटस दिख रहा है, इस पर आप क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका ये पूरा का पूरा इंटरफेस इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहां पर आप किसी में भी हैं, प्री मैट्रिक में है, पोस्ट मैट्रिक में है, हाई स्कूल, इंटर, नाइन, टेन, किसी का भी स्टेटस आपको देखना है। जैसे नौवीं दसवीं का आपको मान लो देखना है तो यहां पर आपको फ्रेश है तो फ्रेश और रिन्यूअल है तो रिन्यूअल, ग्यारह बारह का देखना है तो फ्रेश और रिन्यूअल, जो भी होगा आपका फ्रेश है तो फ्रेश पर क्लिक करो, रिन्यूअल है तो रिन्यूअल पर क्लिक करो। वैसे ही आपका अगर मान लीजिए कुछ भी देखना है, आपको यहां पर बता दूं post matric other than intermediate, तो अगर आपका फ्रेश है, मान लीजिए मेरा फ्रेश है, मैंने फ्रेश पर क्लिक कर दिया, कुछ इस प्रकार का आपका इंटरफेस जो है ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भर देना होगा, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना होगा, आपका पासवर्ड होगा उसको डाल देना और कैप्चा डालकर आपको सबमिट कर देना है।
चलिए, तो आप लोगों ने स्कॉलरशिप का स्टेटस जो है देख लिया है और इसी प्रकार के देख लीजिए। अगर आपको ऐसी इंफॉर्मेशन चाहिए ऑथेंटिक तरीके से तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, अगर आपकी स्कॉलरशिप आ चुकी है तो आप कमेंट करके भी जरूर बताएं और स्क्रीनशॉट लेकर आप मुझे इंस्टा पर भी जरूर भेजें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।